ये कहानी सुन लो, आप पूरा मामला और जियोपॉलिटिक्स एक मिनट में समझ जाओगे। कहानी है 1999 की। उस समय तक पाकिस्तान ने परमाणु बम बना लिए थे, लेकिन उसके पास डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं था, यानी कि परमाणु बम ऐसा तो है नहीं कि हाथ से फेंक कर मारेंगे, उसके लिए मिसाइल चाहिए जो डिलीवरी करे उसकी आपके टारगेट तक। ऐसे में पाकिस्तान ने चुपचाप एक डील करी कोरिया के साथ। कोरिया के पास दरअसल मिसाइलें तो थी, सोवियत यूनियन के ज़माने की उनकी टेक्नोलॉजी को रिवर्स करके उन्होंने खुद की मिसाइलें बना ली थी, लेकिन परमाणु बम नहीं। ऐसे में दोनों देशों ने डील करी कि एक दूसरे को परमाणु बम देगा और दूसरा पहले को मिसाइल टेक्नोलॉजी, और ऐसा हुआ भी। सीआईए ने खुद इस बात को कंफर्म किया है कि दोनों देशों के बीच में ऐसी डील्स हुई थी। खैर, इसी प्रकार की डील अब हो रही है रूस और ईरान के बीच में। स्क्रीन पर आप देखिए, पूरे पश्चिमी वर्ल्ड में इस समय कोहराम मचा हुआ है, खास करके अमेरिका और इजराइल में। इसका कारण यह है कि जिस बुरे सपने से ये पिछले 20 साल से डरते आए थे, वो सपना अब लगभग पूरा कर दिया है रूस ने। बुरा सपना इनका ये था कि ईरान कभी परमाणु हथियार धारक देश ना बने, लेकिन अब रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ऐसा हो चुका है। ईरान के पास न्यूक्लियर बम आ चुके हैं, वो भी रूस की कृपा से। दरअसल रिपोर्ट्स के अनुसार दोनों देशों के बीच में एक न्यूक्लियर डील हो चुकी है, जो कि काफी खुफिया रखी गई है, जिसके तहत ईरान रूस को मिसाइलें देगा, बैलिस्टिक मिसाइलें। इसके अलावा जो ड्रोन हैं, लोइटरिंग म्यूनिशंस हैं, ये प्रोवाइड कराए जाएंगे। इतना ही नहीं, हर एक प्रकार के हथियार जिसकी जरूरत रूस को होगी, ईरान वो सप्लाई करेगा रूस को। इस एहसान के बदले रूस परमाणु बम देगा ईरान को। रिपोर्ट्स में तो ये भी कहा जा रहा है कि ऑलरेडी कुछ संख्या में परमाणु बम सप्लाई भी किए जा चुके हैं। जी हाँ, यहाँ पर रूस टेक्नोलॉजी नहीं दे रहा न्यूक्लियर बम बनाने की, ना ही यहाँ पर किसी प्रकार की अन्य टेक्नोलॉजी शेयर की जा रही है। दरअसल यहाँ बात हो रही है एक्चुअल न्यूक्लियर बॉम्ब की, जो रेडी टू फायर है। और इसमें बताया गया है कि दोनों देश अभी इस डील को सीक्रेट रख रहे हैं, वरना इससे रूस की बदनामी होगी कि रूस ने न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन संधि, जो कि एक ग्लोबल संधि है परमाणु बम के प्रसार को रोकने के लिए, उसका उल्लंघन किया है। क्योंकि इस संधि के तहत रूस ने यह जिम्मेदारी ली है कि वो दुनिया भर में परमाणु बम के विस्तार को रोकेगा और किसी भी और देश को परमाणु बम ना तो देगा ना ही देने देगा। ऐसे में अगर ऐसी डील हो चुकी है तो इस संधि का ये उल्लंघन है और इसके तहत पूरी दुनिया में रूस को जिम्मेदार ठहराया जाएगा और उसके खिलाफ सिर्फ अमेरिका और पश्चिमी देश एक्शन नहीं लेंगे, फिर पूरी दुनिया इसमें कूदेगी और पूरी दुनिया एक्शन लेगी यहाँ पर रूस के खिलाफ। इसमें अमेरिका, भारत, चीन सब इन्वॉल्व होंगे। इसीलिए फिलहाल इस बात को सीक्रेट रखा जा रहा है। जब एक सही टाइम आएगा तो एक सही बहाने के साथ इस बात को दुनिया के सामने लाया जाएगा। लेकिन भले ये रिपोर्ट हो, इसने पूरी पश्चिमी दुनिया में कोहराम मचाकर रख दिया है और बैठक पर बैठक कर रहे हैं पश्चिमी देशों के नेता। कल ही अमरीकी राष्ट्रपति बाइडन ने इमरजेंसी बैठक करी है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के साथ व्हाइट हाउस में। इसके अलावा नाटो में बैठक हो रही है। यूरोप के अंदर तमाम देश एक दूसरे के साथ बातचीत कर रहे हैं कि इस सिचुएशन से अब कैसे निपटा जाए। लेकिन इस पूरे मामले से जो देश सबसे ज़्यादा कंसर्न है वो है इजराइल, क्योंकि इजराइल ने इतने सालों तक खूब कोशिश करी कि ईरान के पास न्यूक्लियर बम ना आए। यहाँ तक कि इन्होंने अमरीकी खुफिया एजेंसी सीआईए के साथ मिलकर साइबर अटैक और फिजिकल अटैक भी करवाए ईरान के अंदर। लेकिन अगर उसके बावजूद रूस की एक छोटी सी मदद से ईरान के पास परमाणु बम आ जाते हैं तो ये इजराइल के एग्जिस्टेंस पर सबसे बड़ा खतरा होगा, क्योंकि इजराइल के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होगा। ऐसे में देखने वाली बात यह है कि दुनिया इस मामले पर अब आगे कैसे रिएक्ट करती है और सच में अगर ऐसा हुआ है तो इजराइल क्या एक्शन ले।